तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 6th semester के Political Science के पेपर सेकेंड के MCQ टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जहाँ जहाँ पर परीक्षाएँ या फिर जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ ऑब्जेक्टिव बेस पे होने वाली है Political Science की पेपर सेकेंड की, उनको वीडियो जरूर देखनी चाहिए, काफ़ी हेल्प मिलेगी। अब आते हैं हम क्वेश्चन की ओर। आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के प्रमुख तत्व कौन से हैं। तो ध्यान रखेंगे, इस प्रश्न का सही जवाब आपको बताना है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के प्रमुख तत्व कौन-कौन से हैं, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए, ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि राष्ट्रीय हित, विवाद, शक्ति एवं सहयोग ये सभी अंतर्राष्ट्रीय नीति के प्रमुख तत्व हैं, इसीलिए इसका सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी डी नंबर। अगला कि आदर्शवादी सिद्धांत के समर्थक राष्ट्रीय हित प्राप्त करने के लिए किस पर बल देते हैं। तो ध्यान रखेंगे वो शक्ति पर बल देते हैं प्लस संघर्ष पर बल देते हैं, इसलिए सही जवाब इसका सी हो जाएगा, ध्यान रखेंगे सी नंबर, क्योंकि ये दोनों सही हैं। अगला कि आदर्शवादी सिद्धांत का प्रमुख लक्ष्य क्या है। तो आदर्शवादी सिद्धांत का प्रमुख लक्ष्य है अंतर्राष्ट्रीय शांति, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा आदर्शवादी मान्यताओं के संदर्भ में अ, सही नहीं है। तो ध्यान रखेंगे इसका सही जवाब हो जाएगा जो एक सही नहीं इन ऑप्शनों में से, वो ये है कि अ, युद्ध, अ, विषमता आदि के कारण मानव कल्याण, यही जो एक गलत है, बाकी सब सही है। अगला निम्नलिखित, अ, में से या फिर निम्नलिखित को यथार्थवादी सिद्धांत का जनक किसे कहा जाता है। तो यथार्थवादी, अ, सिद्धांत का जो जनक है, ध्यान, ध्यान रखेंगे, वो क-, कहा गया है मार्ग, ठीक है, मार्गेनथाउ को। सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला कि मार्गेनथाउ रचना पुस्तक निम्न में से कौन सी है। अ, तो ध्यान रखेंगे मार्गेनथाउ रचना जो है निम्न में से पोलिटिक, ठीक है, पॉलिटिक्स अमंग नेश-, नेशनल है, ठीक है, या फिर, अ, अंतर्राष्ट्रीय इसको बोल सकते हैं, ठीक है, सही जवाब बी होगा। अगला कि मार्गेनथाउ के छह नियमों में कौन सा नियम शामिल है। तो उनके छह नियमों में इसमें सभी नियम शामिल है। पहला आ, राजनीति और मानव प्रकृति भी है, राष्ट्रीय हित की प्रधानता ही है और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की स्वायत्तता भी है। इसलिए मार्गेनथाउ के पूरे के पूरे छह नियमों में ये तीनों के तीनों शामिल हैं, इसलिए सही जवाब डी होगा। अगला है कि निम्नलिखित, अ, कथा किसने कहा है। निम्नलिखित कथा किसने कहा कि शक्ति साध्य इसलिए है कि शक्ति प्राप्त होने पर राष्ट्रीय हितों की प्राप्त स्वतः हो जाती है, ठीक है। तो ये प्रमुख विद्वान ने लिखा है जिनका नाम है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, मार्गेनथाउ नाम है, सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर। अगला कि यथार्थवाद एवं आदर्शवाद, अ, को किस विचारक ने अकाल्पनिक एवं दीर्घकालिक नीतियों के रूप में व्यक्त किया है, ठीक है। तो उस प्रमुख विद्वान का नाम बताना है, तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे, इनमें से तो कोई है ही नहीं, ठीक है, सही जवाब इसका डी होगा। अगला कि मार्गेनथाउ के यथार्थवादी सिद्धांत के विश्लेषण में निम्नलिखित में से बिंदु शामिल है कौन सा। तो ध्यान रखेंगे इसमें जो बिंदु शामिल है वो है विदेश नीति के निर्धारक तत्व, शांति का प्रयास और राजनय या कूटनीति के नियम। इसीलिए इसका सही जवाब डी होगा क्योंकि ये सभी सही हैं। अगला है कि संरचनात्मक मार्क्सवाद के विचारक निम्नलिखित में से कौन है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गोडेलियर है। सही जवाब ए होगा। अगला कि मार्क्सवादी सिद्धांत नामक लेख किसका है? तो मार्क्सवादी सिद्धांत जो लेख है, ठीक है, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है। मार्क्सवादी सिद्धांत नामक जो लेख है ये है अरुण बोस का। सही जवाब ए होगा, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि विस्तारवाद को प्राप्त करने के लिए पूंजीवादी किन किन नीतियों का उपयोग करते हैं? तो चलिए जानते हैं, ठीक है। चलिए चार ऑप्शन है इसमें जो सही है उसको आपको बताना है। जिन छात्रों को मालूम है जरूर बताएँ कमेंट करके। ये जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी सही हैं इसलिए सही जवाब उपरोक्त में से सभी होगा। अगला कि नौ उदारवाद निम्नलिखित में से किसको प्रोत्साहन देते हैं? तो ये देते हैं मुक्त व्यापार और बाजार दोनों को, इसलिए सही जवाब सी होगा, यानी कि सी नंबर इसका सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए। अगला है कि नौ उदारवाद का मुख्य स्रोत कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो नौ उदारवाद का जो मुख्य स्रोत ये है कि द्वितीय युद्ध के पश्चात स्थापित वित्तीय तथा कार्यात्मकवादी संस्थाएँ समय पर खरी उतरी, यही सही ऑप्शन होगा, यही मुख्य स्रोत है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त की रचनावादी अंतर्राष्ट्रीय संबंध में अंतर सॉरी रचनावादी अंतर्राष्ट्रीय संबंध में संरचना राज्यों के हितों और पहचान को प्रभावित करती हैं और राज्य एवं गैर राज्य कारकों को पुनः प्रस्तुत करते हैं। ये कथन कौन से विद्वान का है? ठीक है, तो ये कथन जो है प्रमुख विद्वान का है जिनका नाम है माइकल बर्नेट। ठीक है, माइकल बार्नेट, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि नारीवाद की निम्न में से या फिर नारीवाद की निम्न निम्न में से या फिर आ, कौन सी शाखा है? तो नारीवाद की निम्न में से जो शाखा एक है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है। सही जवाब इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। तो ये सभी के सभी नारीवाद की प्रमुख शाखाएं हैं, उदार नारीवाद, ठीक है, और विभेद नारीवाद, उत्तर आधुनिक नारीवाद, तो ये सभी सही जवाब होंगे, इसलिए सही जवाब इसका यहाँ पर डी सेलेक्ट करेंगे, ध्यान रखेंगे क्या सेलेक्ट करेंगे, डी नंबर, उपयुक्त में से सभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर प्रस्तुत आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि विभेद नारीवाद के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो इनमें से जो कथन सत्य है वो ये है कि ए, नारी को पुरुषों से ए, निम्न मानना है। ठीक है, सही जवाब भी होगा। अगला है कि कौन सी नारीवाद की शाखा में सैनिक सेवाओं और विचारों के निर्धारण में महिलाओं को भी भागीदार देने का एकीकरण पर बल दिया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उदारवादी नारीवादी शाखा।
अगला है कि उत्तर आधुनिकवाद में किस पहलू का विश्लेषण किया है? तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शास्त्र एवं सैद्धांतिक आधार का, बी नंबर सही जवाब। अगला है कि उत्तर आधुनिकतावाद में शामिल है कौन? तो उत्तर आधुनिकतावाद में जो शामिल है, ध्यान रखेंगे, वो है संस्कृत का अध्ययन करना। ध्यान रखेंगे, सी नंबर सही जवाब होगा। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए। अगला कि नव यथार्थवाद का प्राणित कौन था? तो नव यथार्थवाद का प्रेरित प्रेरित जो था आ, वो था प्रमुख विद्वान, उनका नाम है, उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, डेविड कम, ठीक है, कैम्पबेल, डेविड कैम्पबेल, सही जवाब इसका डी होगा। अगला है कि नव यथार्थवादी सिद्धांत की प्रमुख मान्यता कौन सी है इन ऑप्शनों में से? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी के सभी जब सही जवाब होंगे, क्योंकि नव यथार्थवादी सिद्धांत की प्रमुख मान्यताएं ये सभी हैं, इसलिए सही जवाब इसका डी होगा। चलिए सेलेक्ट करिए डी नंबर। अगला है कि निम्नलिखित में से नव यथार्थवाद के सिद्धांत का अग्रणी कौन है, कौन सा विद्वान है? तो उसका नाम है के नेथ वोल्टज, ठीक है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, ठीक है, पॉलिटिक्स या पुस्तक किसकी है? तो थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जो ये पुस्तक है, ये जो रचना है ये कैनेथ, ठीक है, कैनेथ वाल्टज की है, ठीक है, सही जवाब भी होगा। अगला कि संरचनात्मक यथार्थवाद के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो एक ऑप्शन जो सही नहीं वो ये है कि राज्य की शक्ति के उन्मूलन की बात करता है, यही एक जो है वो सत्य नहीं है, बाकी सब सभी ही है। अगला है कि यह किसका कथन है या फिर किसने कहा कि यदि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का दायरा पिछले वर्षों पिछले कुछ वर्षों में बढ़ गया है तो राजनीति विज्ञान की तो सीमा रेखाएं भी मिट सी गई हैं। ये बात प्रमुख विद्वान ने कही है जिनका नाम है R N Rosecrans. D number सही जवाब होगा। अगला कि निम्नलिखित में से या फिर निम्नलिखित कथनों पर विचार करते हुए बताइए कि इनमें से कौन सा कथन मार्गेनथाउ के विचार की सही अभिव्यक्त नहीं करता है, ठीक है। ये जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में यथार्थवादी सिद्धांत तीन मान्यताओं पर आधारित है, निम्न में से कौन सा आधारभूत मान्यता नहीं है, ठीक है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि राष्ट्रीय हितों के लक्ष्य को पूरा करने में राजनेता नैतिक सिद्धांत को ध्यान में रखते हैं, ठीक है, बी नंबर सही जवाब होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं ताकि आपको एग्जाम में सफलता मिले। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का सबसे बड़ा या फिर सबसे महत्वपूर्ण तत्व है इन ऑप्शनों में से? तो वो है संप्रभुता, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि भारत की संप्रभुता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। तो चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में।
और फिलहाल इसका जो सही जवाब हो जाएगा, पढ़ लीजिएगा आप अच्छे से, तभी उत्तर दीजिएगा ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। और इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ही होगा, केवल एक, ठीक है, ए नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारतीय संविधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो भारतीय संविधान में जिस शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है, ठीक है, वो आपको बताना है। प्रमुख प्रश्न ये भी है आपके एग्जाम के लिए, सही जवाब इसका हो जाएगा संसदात्मक, ठीक है, सी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। जवाब मालूम हो ही चुका है, सी नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। अगला कि सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार किस देश में आरंभ की गई, ठीक है, तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, आपको जानना भी चाहिए। इसका जो सही जवाब हो जाएगा आपको बताना कमेंट सेक्शन में। चलिए बताइए, जिन छात्रों को मालूम बेशक बताएँ, ठीक है। चलिए बताइए, पहले क्वेश्चन देख लेते हैं कि सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार किस देश में आरंभ की गई थी, ठीक है, ये आपको बताना है। तो आपको मालूम है तो ज़रूर बताइएगा, नहीं मालूम है तो कहाँ पर उत्तर दे पाएंगे, फिर गलती कर देंगे। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग्रेट ब्रिटेन में, यूके में, ठीक है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, बेल्जियम में और फ्रांस में, स्विट्जरलैंड में। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है कौन सी, ठीक है। तो चलिए कमेंट सेक्शन में अगर आपको बताना हो तो क्या बताएंगे, चलिए बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। अब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अध्यात्मक सरकार, ठीक है। अगला है कि भा ठीक है, भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि क्योंकि इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न जान लीजिए अगर आपको नहीं मालूम था, महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। इसका रीज़न बताइए कमेंट सेक्शन में, अगर आपको मालूम तो जरूर बताइएगा, ठीक है। जवाब मैंने आपको बता ही रखा कि अध्यात्मक सरकार हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि, इसका रीज़न क्या है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इसका जो रीज़न है, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। इसका जो मतलब कि भारत में संसदीय प्रणाली सरकार है क्योंकि क्योंकि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायित्व है, इसलिए सही जवाब डी होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है, ठीक है। तो चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको मालूम है तो, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, इसी तरह काफ़ी इसमें हेल्पफुल प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। फिलहाल टाइम की थोड़ा शॉर्टेज है, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस पीडीएफ में करीब करीब हंड्रेड क्वेश्चन हैं और उसके उत्तर भी हैं, तो इसलिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये पूरी पूरी पीडीएफ हम आपको देने वाले हैं, जो कि अभी आपको पता चल जाएगा कैसे मिलेगा। चलिए कुछ क्वेश्चन और इम्पॉर्टेंट हैं, इनके बारे में जान लेते हैं। अच्छा, ठीक है, ये कि भारत द्वारा दूसरा सफल परमाणु परीक्षण कब किया गया, ये आपको बताना है। तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ये किया गया था भारत द्वारा दूसरा सफल परमाणु परीक्षण किया गया था उन्नीस सौ अट्ठानबे में। डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि जी पंद्रह के संस्थापक सदस्यों की संख्या कितनी थी, ठीक है, तो जी फिफ्टीन के संस्थापक सदस्यों की जो संख्या थी ध्यान रखेंगे ये थी पंद्रह। ए नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि अगला क्वेश्चन है मतलब कि निम्नलिखित में से कौन सी फिफ्टीन जी फाइव का सदस्य है, ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ब्रिटेन। ओके, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारत में उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। अगर आप एक राष्ट्रपति पद के लिए आवेदन कर रहे हैं, फिर उस पर जा रहे हैं, तो आपके पास न्यूनतम उम्र जो है कम से कम कितनी होनी चाहिए वो आपको बताना है। और बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्टी फाइव, यानी कि बी नंबर इसका सही जवाब होगा। अगला कि किस पाकिस्तानी राष्ट्रपति ने उन्नीस सौ छियासठ में ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, ठीक है, तो वो आपको बताना किसके थे, ठीक है। यहाँ पर कुछ अग, अ, मतलब कि अलग ही कुछ ऑप्शन दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न आ, का जो आपको मतलब कि ये प्रश्न काफ़ी हेल्पफुल है कि किस पाकिस्तानी राष्ट्रपति ने उन्नीस सौ छियासठ में ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो। तास ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर किए आयूब खान का, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि ध्यान से सुनेंगे कि एक मिनट, काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी इस पीडीएफ पे, और ये पीडीएफ मैं आपको दे ही दे रहा हूँ, पूरे हंड्रेड क्वेश्चन के करीब इसमें क्वेश्चन मिलेंगे, उसके साथ साथ उसके उत्तर भी मिल जाएंगे जो भी हमारे BA six semester political science student हैं। तो ध्यान सुन लीजिए पूरी पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम व्हाट्सअप का लिंक दिया गया है, ठीक है। किस चीज़ का दिया गया है, टेलीग्राम का दिया गया और व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दिया गया है, ठीक है। तो जैसे आप हमारे लिंक से क्लिक करेंगे तो आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप पे जाएंगे, ठीक है। तो व्हाट्सअप ग्रुप पे जाने के बाद, ठीक है, वहाँ पर आपको एक एडमिन का ऑप्शन दिखेगा नीचे, ठीक है, ओके, ठीक है। तो एडमिन पे आप, ठीक है, जैसे क्लिक करेंगे तुरंत आपको हमारी नंबर के साथ आपको व्हाट्सएप पर चैटिंग के लिए ऑप्शन आ जाएगा। मतलब कि जैसे आप किसी के नंबर सेव करते हैं, चैटिंग करते हैं, तो जैसे आप इतना करेंगे तो तुरंत के तुरंत उसमें आ जाएगा, ठीक है। और काफ़ी हेल्पफुल प्रोसेस है। और इसी तरह आप हमारे महासंग्राम पीडीएफ ले लीजिएगा। जैसे आप मैसेज करेंगे सर हमें B A second semester economics की महासंग्राम पीडीएफ चाहिए, तो हम आपको तुरंत के तुरंत सेंड कर देंगे, तो आपकी हेल्प मिल जाएगी। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको समय रहते सारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद।